दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार विद्यालय समिति ने बिहार बोर्ड इंटर नामांकन के आवेदन की अंतिम तिथि 18 जुलाई तक बढ़ाई। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटर में एडमिशन के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 18 जुलाई 2021 तक बढ़ा दी है। बिहार बोर्ड की ग्यारहवीं एडमिशन लेने के इच्छुक छात्र 18 जुलाई तक दाखिले के लिए आवेदन कर सकते हैं। इससे पहले बिहार बोर्ड ने सत्र दो हज़ार इक्कीस तेईस के लिए दाखिले की अंतिम तिथि 3 जुलाई 2021 तय की थी। कोरोना महामारी और छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए बिहार बोर्ड ने यह फैसला लिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार बोर्ड इंटर प्रथम वर्ष में दाखिले के लिए छात्रों को बिहार बोर्ड के वेबसाइट W W dot O F S S Bihar dot in पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा।
आपके है।
अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश के जनता दरबार में फिर सुनी जाएगी फरियाद, तारीख का ऐलान जल्द। जी हां, सीएम नीतीश कुमार ने शनिवार को जनता दरबार के लिए बनाए जा रहे से का मुआयना किया। उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही मुख्यमंत्री का जनता दरबार कार्यक्रम शुरू होगा। कोरोना संक्रमण की स्थिति को लेकर अभी तिथि तय नहीं की गई है। अपनी आंख की सर्जरी कराकर पटना लौटने के बाद सीएम पहली बार बाहर निकले। उनके साथ कोई काफिला नहीं था। वे अचानक निकले और मुख्यमंत्री सचिवालय परिसर पहुंचे। इसी के बगल में सेट तैयार किया जा रहा है। मालूम हो कि तीन माह पहले सीएम ने कहा था कि वे जल्द जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम का शुरुआत करेंगे, पर इसी बीच कोरोना संक्रमण के मामले अचानक बढ़ने लगे। लेकिन फिलहाल वर्तमान स्थिति को देखते हुए जल्द ही जनता दरबार का आयोजन होगा। बिहार के स्टूडेंट के लिए खुशखबरी, बीच में पढ़ाई छोड़ने वाले छात्रों को भी मिलेगी डिग्री। जी हाँ, बिहार में एक विश्वविद्यालय ने एक बड़ा ऐलान करते हुए वैसे छात्रों को भी प्रमाण पत्र, डिप्लोमा, डिग्री आदि समय से देने की बात कही है जिन्होंने प्रवेश पर असामान्य परिस्थिति में पढ़ाई छोड़ दी हो। इस नए प्रावधान के तहत छात्रों द्वारा पहले से पढ़ाया गया कोर्स अब बर्बाद नहीं जाएगा। हम बात कर रहे हैं बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबीर की, जहां नई शिक्षा नीति के तहत पढ़ाई 15 अगस्त तक लागू कर दी जाएगी। इसको लेकर तैयारी जोर शोरों से चल रही है। आपको बता दें कि यहां पर एक बार प्रवेश पर असामान्य परिस्थिति में पढ़ाई छोड़ने पर प्रमाण पत्र, डिप्लोमा, डिग्री आदि समय अनुसार प्रदान की जाएगी। यानी छात्रों द्वारा पहले से पढ़ाया गया कोर्स अब बर्बाद नहीं होगा। पढ़ाई के साथ साथ छात्रों के आचरण पर भी ध्यान दिया जाएगा। नई शिक्षा नीति में आचरण विज्ञान के समावेश की बात कही गई है। इसकी कमी पुरानी शिक्षा में हमेशा से महसूस की जाती थी।
बड़ी खबर, पूर्व विधायक महेश्वर सिंह ने थामी लालू की लालटेन, तेजस्वी ने दिलाई आरजेडी की सदस्यता। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव ने शनिवार को 10 सर्कुलर रोड पर पूर्व विधायक महेश्वर सिंह का राजद में स्वागत किया। महेश्वर सिंह ने अपने समर्थकों सहित राजद का दामन थाम लिया है। इस मौके पर तेजस्वी ने कहा कि महेश्वर बाबू अनुभवी नेता है और उन्होंने लालू जी के नेतृत्व में भरोसा जताया है। तेजस्वी यादव ने फिर सरकार पर हमला बोलते हुए दावा किया है कि इस सरकार में इतने अंतर्विरोध है कि इसका गिरना तय है। उन्होंने कहा कि सरकारी के मंत्री और विधायक के तबादलों में हुए भ्रष्टाचार के पोल खुल रहे हैं। दूसरी तरफ बिहार में खेल शुरू, आनन फानन में मंत्री मदन सहनी दिल्ली रवाना, विपक्ष के एक बड़े नेता से मुलाकात की चर्चा। जी हां, अपनी सरकार से नाराज होकर इस्तीफे का ऐलान करने वाले मंत्री मदन सहनी आनन फानन में कल पटना से दिल्ली रवाना हो गए। चर्चा है कि वे दिल्ली में मौजूद विपक्ष के एक बड़े नेता से मुलाकात कर सकते हैं। हालांकि मदन सहनी कुछ बोल नहीं रहे हैं, लेकिन जो खबर आ रही है वह यह है कि बिहार में सत्ता का खेल शुरू हो गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मंत्री मदन सहनी ने गुरुवार को अफसरशाही के तानाशाही से तंग आकर इस्तीफे देने का ऐलान कर दिया था। मदन सहनी ने सरकार के कामकाज को लेकर कई गंभीर बातें कही थी। उन्होंने ऐलान किया था कि वे अब सरकार में नहीं रहेंगे और शनिवार को इस्तीफा भेज देंगे। ये ऐलान करने के बाद वे गुरुवार को पटना से अपने क्षेत्र दरभंगा निकल गए थे। इसके अलावा मदन सहनी ने शुक्रवार को कैबिनेट की बैठक में भी भाग नहीं लिया था। बात करें बिहार में बाढ़ के खबर को तो गंडक, बूढ़ी गंडक के साथ बागमती भी उफान पर, लाखों लोगों का संपर्क बंद, रेलवे ट्रैक किनारे शरण ले रहे हैं लोग। जी हां, गंडक, बूढ़ी गंडक और बागमती के साथ साथ नेपाल से आने वाले नदियों में उफान से उत्तर बिहार के चंपारण, सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर में बाढ़ की स्थिति गंभीर हो गई है। पूर्वी चंपारण के छह प्रखंड के कई गाँवों में बाढ़ से प्रभावित हो चुकी है। पश्चिम चंपारण में गंडक से सटे इलाकों में बाढ़ ने फिर दस्तक दे दी है। जिले के तीन प्रमुख सड़कों पर तीसरे दिन भी आवागमन ठप रहा। शिवहर में बागमती का सुरक्षा बांध तो मोतिहारी में तिलावे नदी का बांध पानी के दबाव में टूट गया। इससे गांवों में तेजी से पानी फैल रहा है। समस्तीपुर के तीन प्रखंडों में बाढ़ का पानी फैलने लगा है। मधुबनी और दरभंगा में नदियों का बढ़ता जलस्तर लोगों को डरा रहा है। अगली बड़ी खबर, पटना सहित बिहार के सात जिलों में आंधी बारिश के साथ वज्रपात पर अलर्ट। जी हां, पटना सहित बिहार के सात जिलों में यानी कि पटना, बक्सर, कैमूर, भोजपुर, जहानाबाद, रोहतास और अरवल में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार से तेज आंधी के साथ बारिश और वज्रपात के आसार हैं। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। इससे पहले राज्य के दो भागों में मौसम दो तरह का बना रहा। उत्तर बिहार के जिलों में लगभग सभी जगहों पर मध्यम और कुछ जगहों पर भारी बारिश हुई है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार मानसून की रेखा पश्चिम उत्तर प्रदेश से बिहार होकर असम तक जा रही है। उपग्रह से प्राप्त तस्वीरों में यह साफ दिख रहा है कि बिहार के उत्तर पश्चिम भाग में संवहनीय बादल बने हुए हैं। ये बादल कहीं-कहीं भारी वर्षा के कारक होते हैं। इस वजह से शनिवार को भी उत्तर बिहार और हिमालय की तलहटी से सटे जिलों में मध्यम से भारी बारिश हो रही थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले कोरोना के मात्र एक सौ उनचालीस नए संक्रमित। जी हां, बिहार में कोरोना ने दम तोड़ दिया है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आंकड़ों की बात करें तो बिहार में पिछले 24 घंटे की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में कुल एक सौ उनचालीस नए कोरोना मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केस की संख्या घटकर पंद्रह सौ उनचालीस तक पहुंच गई है। साथ ही बिहार में संक्रमण की अपेक्षा रिकवरी दर सबसे ज्यादा है, अंठानवे दशमलव चौसठ फीसदी की रिकवरी दर है। पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार में एक लाख दस हजार आठ सौ चौदह सैंपल की जांच की गई। अभी तक सात लाख ग्यारह हजार दो सौ नवासी मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं सबसे ज्यादा राजधानी पटना में कुल 22 नए मरीज मिले हैं। बड़ी खबर, जीतनराम मांझी को लगा बड़ा झटका, धीरेन्द्र कुमार मुन्ना ने फिर छोड़ी पार्टी, चिराग पासवान के साथ जाने का किया ऐलान। बिहार के राजनीति में इन दिनों उथल पुथल मची हुई है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी की पार्टी के कदाचार नेता धीरेन्द्र कुमार मुन्ना ने हम पार्टी का साथ छोड़ दिया है। हम पार्टी के पूर्व कार्यकारी बिहार प्रदेश अध्यक्ष धीरेन्द्र कुमार मुन्ना लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के साथ राजनीति की एक नई पारी की शुरुआत करने जा रहे हैं। पिछले साल बिहार विधानसभा चुनाव के समय टिकट न मिलने से पार्टी छोड़कर जाने वाले धीरेन्द्र कुमार मुन्ना इसी साल मार्च महीने में पार्टी में वापस आए थे, लेकिन तीन महीने बाद फिर उन्होंने जीतनराम मांझी का साथ छोड़ने का ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ बिहार कांग्रेस में बदलाव के अटकलों के बीच आंदोलन का कार्यक्रम तय, 7 जुलाई महंगाई के खिलाफ 10 दिनों तक करेंगे आंदोलन। जी हां, एक तरफ बिहार कांग्रेस में बदलाव की अटकलें हैं तो दूसरी तरफ इन अटकलों के बीच बिहार प्रदेश कांग्रेस में आगामी आंदोलन का ऐलान कर दिया है। 7 से 17 जुलाई तक देश में बड़ी महंगाई के खिलाफ अब चरणबद्ध तरीके से आंदोलन चलाया जाएगा। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा ने कहा कि इस राज्यव्यापी विरोध प्रदर्शन में अलग-अलग तरीके से हम सरकार को महंगाई के ऊपर जागरूक करेंगे। देश में पेट्रोल, डीजल, एलपीजी के साथ साथ घरेलू महंगाई भी बेतहाशा बढ़ी है, लिहाजा हमने तय किया कि अब इस मुद्दे को आंदोलन का रूप दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में अब अवैध बालू खनन में पकड़े जाने वाले वाहन होंगे जब्त, रॉयल्टी का 25 गुना लगेगा जुर्माना। जी हां, राज्य सरकार ने बालू का अवैध खनन करने वाले लोगों पर कानून का शिकंजा कसने को लेकर कई कड़े प्रावधानों की मंजूरी दी है। इसके तहत अवैध बालू खनन में शामिल वाहनों को जब्त किया जाएगा। साथ ही अवैध बालू खनन करने वाले माफियाओं से बालू की रॉयल्टी के 25 गुना राशि जुर्माना के रूप में वसूल की जाएगी। इसके अलावा अवैध बालू खनन के दोषियों को 2 साल की सजा भी होगी।
बिहार विद्यालय का मानसून सत्र 26 से 30 जुलाई, नीतीश कैबिनेट का फैसला, कई विधेयक होंगे पारित। जी हाँ, बिहार विधानमंडल का मानसून सत्र 25 से 30 जुलाई तक चलेगा। राज्य कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। इस तरह यह सत्र इस बार पाँच दिनों के लिए होगा। इस दौरान कई विधेयक भी पारित होने की उम्मीद है। शुक्रवार को कैबिनेट की बैठक में कुल दस प्रस्तावों पर मुहर लगी थी। बड़ी खबर, अनलॉक फोर में बिहार सरकार नहीं देने जा रही विशेष छूट, तीसरी लहर की आशंका को लेकर चिंता। जी हां, सरकार सात जुलाई बाद भी कोरोना से बचाव को लेकर अनलॉक फोर में लोगों को विशेष छूट नहीं देने जा रही है। मामूली रियायतों के साथ ही अनलॉक फोर के प्रावधानों को सात जुलाई से लागू किया जाएगा। अनलॉक थ्री की मियाद छह जुलाई को पूरी हो रही है। ऐसे में अनलॉक फोर को लेकर मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने शनिवार को सभी जिलों के जिलाधिकारियों और पुलिस अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर कोरोना संक्रमण की जिलेवार स्थिति की समीक्षा की। अनलॉक थ्री में दिए गए छूट से हुए लाभ और नुकसान पर भी विचार विमर्श किया गया। त्रिपुरारी शरण अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पूरी स्थिति और समीक्षा के बिंदुओं पर अवगत कराएंगे। आपको बता दें कि समीक्षा के दौरान मुख्य सचिव ने स्कूल व कॉलेज के अलावा अन्य शैक्षणिक संस्थानों को खोलने को लेकर भी जिलों से फीडबैक लिया। अधिक संख्या में जिले इस बात पर सहमत पाए गए हैं कि सभी वर्चुअल क्लास से ही पठन पाठन किया जाए। जिले द्वारा तीसरी लहर के आने को लेकर भी आशंका जताई गई। अब जिलों द्वारा दिए गए फीडबैक के आधार पर अंतिम निर्णय आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में लिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में 5 जुलाई तक मिलेगा फ्री राशन, सभी जिलों के डीएम को दिए गए निर्देश। जी हां, बिहार में लोगों को 5 जुलाई तक फ्री राशन मिलेगा। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत जून महीने का अनाज अब 5 जुलाई तक मिलेगा। इसके पहले वितरण की तिथि 30 जून तक निर्धारित की गई थी। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी संगीता सिंह ने अवधि विस्तार से संबंधित पत्र भी सभी डीएम को भेज दिया है। आपको बता दें कि हर जिले में पाँच लाख बावन हजार चार सौ इक्कीस कार्डधारी है। इसमें से चार लाख छप्पन हजार आठ सौ इकतीस लाभुक अनाज ले चुके हैं। और अंत की बड़ी खबर, बीपीएससी छियासठवीं की मुख्य परीक्षा की तिथि जारी, उनतीस से इकतीस जुलाई तक दो पालियों में होगा एग्जाम। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग की छियासठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की तिथि जारी कर दी गई है। यह परीक्षा उनतीस जुलाई से शुरू हो जाएगी। यह परीक्षा इकतीस जुलाई तक होनी है। दोनों पालियों में परीक्षा होगी। परीक्षा पटना के केंद्रों पर ही होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से छह सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति होनी है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि क्या बिहार में फ्री राशन की समय सीमा को और बढ़ाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।